आप देखें तो पहले हमें कुश्चिन में गिवन क्या था रहा है उसको धंक से लिखा करो तो हमें गिवन था आपकी प्राउब्लम में कि डाइपोल के एक्सेल लाइन की बात हो रहेगी दाइपोल के एक्सेल रहे एक्षेलल लाइन पडेर्ट्रिक दाइपोल का फार्मुला क्या होता है। इसकले बार दो कनिशन गिवन था आपको फ़स्टे गिवन है कि र is value है 0.1 meter और electric field की value है 0.025 newton per coulomb. यहाँ से equation हाजएदी. क्या equation हाई फर्स्ट? 0.025 is equals to 1 upon 4.5 epsilon naught. र की value रगदीजे 0.1. यहाँ जाएगा 0.1 whole square square minus a square whole square. इसे equation number 1. इसके बाद आपको गिविन ता second case. second case में आपको क्या गिविन ता है वेटा? R that is equals to 0.2 meter and electric field वी को जाएगा 0.002 newton per coulomb. Now place the value 0.002 equals to 2p 0.2 divided by 4 pi epsilon 0.2 whole square minus a square whole square. यह हो गया equation 2. अब बना द्धियान नहीं पर 26 question number 26 and the problem is second part of the 26th problem. I think book is, यह कोई 2015 में आया और गुश्य ने अन्सोर पेपर में से एंटी जी में से पूछा गया. और बच्चे ने जो सौशन वेजा उसमे थोड़ इसी गलती गई. question is given the electric field in the region E is equals to 2xi. E ki value given हमारे पास E is equals to 2xi. तो कैसा electric field है यह variable यह constant? तो इन्होंने डाइग्राम दिया था ये तो इन्होंने डाइग्राम दिया दिया है ईए एिऊ ह lado है वाली बाथ क्या थी कि इलेक्रिक फील्ड की डिरेक्शन क्या है तूवर्स at s. यानि एलेक्रिक फील इस डैरेक्षिन में डिक्षेंट है अब एकी इसका मतलब तो हमें क्या करना बढ़ेगा हमें टेवल और ये डारेक्शन देख नहीं है कौन सा फेस क्यूब का फ्लक्स जा इलेक्रिक फिल्ट से फेक्ट्रिक होगा तो एक तो का पीछे वारा जो वहने भी बनाया और एक होगा यह जैसा कि क्यों लेके दिखाया भी लेकिन इन दोनों में डिफ्रेंस यह होगा कि यहां पर इस वाले फेस पर एक्स की वैल्यू कितनी होगी जीरो और इस वाले फेस पर इस वाले पर एक्स इक्वल्स तो ए तो इलेक्ट्रिक फिल्ट फेस पर यहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ट माली जे एवन है और यहां पर है एरिया वेक्टर दॉनों के लिए आपको पता है यहां के लिए कितना होगा अपोजिट इस रन एरिया वेक्टर और यहां के लिए एरिया वेक्टर की डिरेक्शन होगी यह तो सबसे में मिकालते हैं फ्लक्स पाई वन फाई वन यह एक्टर दॉनों के पीछ के अंगल कितना है एलेक्रिक फिली डिरेक्शन यह एरिया अलेक्टर की यह दॉनों की भी इच एंगल है बनेटी कर यानि ए वन एवन की वैली हो जाएगे अगर यह साइड ए यह भी ए तो हो जाएगा ए स्क्वेर कॉस्ट बनेटी पाउस क्यों एक युकह गया लेक्ते है हम माइनस वन और एक्वालु कितनी है जीडओ अब एक्स की वैलु आ खनेंगे, मेंस पाई बन की वैली कितनी अ गयी जिरो यह 5 1 तक्स फाइट बेकम्स जीडू जीरो, Newton meter square per Coulomb, अब देखते हैं, 5-2 की value कितने आएगी, 5-2 के लिए, second space को लिए इसको, and 5-2 becomes, e2 dot a2 cos 0, e2 के value कितने 2x, a2 के value होगी a2 cos 0 के value कितने 1, अब x की जरी यहां पर क्या लेक सकते हैं, a, so now 5-2 becomes 2aq only, Newton meter square per Coulomb, आपके पर वेटा, 5-1 आगया, 0, 5-2 आगया, 2aq, now, net flux, यह कितना हो जाएगा, 5-1 प्लस 5-2, that is 2aq, Newton per Coulomb, meter square, एक answer आपके आया, यह, दूसरे रिकालना है, charge, तो by Gauss चरम, हम क्या कर सकते हैं, charge is equals to, हम रिखते है, epsilon node into flux, answer q is equals to epsilon node, 2aq, epsilon node, को लाँ, यह तो answer आगया, यही गलती करी थी छोटी सी आपने, और कोई नहीं करी, कि आप उसी question को यहां से start करने के लिए, यहां से कर रहे हैं, एक ही value दोनों phase पर आ रही, एक पर, एक डूसरे पर 2a, इसके अलावा मेरे पास कोई problem आपकी तरफ से नहीं पूची गई, एक मैंने कहा था, आग में continuous problem का वो पास करांगा, जिसमें थोड़ा सा different problem होगी, that is, basically, depend on continuous charge distribution, इस प्रवबन थोड़ा सा integration पास करांगा होगा है, उसके जांगे नहीं परेगा, अंजी, यह वाली problem, ठीक है, इन्होंने कहा था कि एक क्यूब है, जो की x, y, z पर रखा हुआ है, और जिन पर, जो डाइड़नाम में आपको दिखता है, यहाँ पर अलग होगी, इसकी वाली और यहां पर अलग होगी. है तो हम देख रहे हैं केवल एक ही डिरेक्शन में यहां पर रखा हुआ है हमारा जो डायरेक्शन में इस तरह से मूउड़ कर रहा है तो इतुब के पेस्ट को देखने लैक दिस भी लेद दिया ऐन्य तरफ यहंगा नहीं तरफ है यह वाला दूसरा के से यह सामनी की तरफ है इसका इर्यावेक्टर में तरफ आएगा लेके लेक्री फील इदर है इसका area vector भी दरी है, electric field भी दरी है, difference क्या हो रहा है, कि electric field की value हर face पर, यहाँ पर different है और यहाँ पर different, this is called x equals to 0, and electric field depends on x, और यहाँ पर x की value कितनी है, a, यहाँ पर x की value a है, तो आप a count करेंगे, अब electric field की value तोनों जगे अलगद हो जाएगी, यहाँ even, यहाँ mean to, e1 की value कितनी हो गई, 0, क्योंकि x की value कितनी है, 0, e2 की value कितनी हो गई, 2A, क्योंकि x की value कितनी है, यह main चीज़ है यहाँ पर, जिसके कार्ण सबसे पहले क्या निकाला पाइवन फ्लक्स पाइवन कितना होगा इवन डॉट एवन अब एडिया वेक्टर इधर है इवन इधर है यहां पर कॉस्ट वन एक्टी गैट इस माइनस वन इलेक्रिक फिल्ड की वैल्यू जीडो पाइवन हो जाएगा जीडो तो फ यू टु ए तो यह तो दैट इस तू ए चीजगा पर एया एक्सके जगह पर एया जिए के बैट्र वेल्यू कितने है ए इस्फवेर यह कम्प्लीट पेस क्यू कर विधिया है जो हमसे तरह से रहेगा भाई यह यह भी एह यह है तो ए स्कूर ओगे अग क्या होगा फिए अक खेंस को फ्ल्क्स काँड है जैसे एकमसे कर देंगेर टोल चारजना। कि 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 बढ़े गुद्ट करें थे कंट्यूनिस चार्ज डिस्टिविशन की आज इसकी सेकिंड प्रॉब्लम यह प्रॉब्लम गौश्ट रोर्म से बहुत इजी ली हम सॉल्व गड़ते हैं इसने लोग बाग वाइट गरते हैं with the help of continuous charge. The problem is, find electric field due to charged rate while at a distance from midpoint और वाइड यह कंडिशन इन्हों में दिया है यह हम लोग कर चुके हैं बाइद दॉस्ट चरम अब यहां पर करके देखते हैं देखें कैसे होगा माल दीजिए इन फाइनेट लेंग्ट का एक स्टेट वायर होगे यह इसका सेंटर पॉइंट है और मुझे इस सेंटर पॉइंट से आर मीटर की दिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड पाइंड आउट करना है कि किदर होगा क्योंकि एक कंटिनस चार्ज दिस्टिविशन है तो हम लोग क्या मानते हैं लेट दा लीनियर चार्ज देंसिटी लेंदा लिनियर चार्ज देंसिटी कितनी है लेंदा और हमने क्या किया यहां पर एक सबसे पहले जैसे कल किया था रहे में यहां पर भी एक यहां छल्प आलीम्ट सबस्टी देंसट झी प्रफ देंसर हैं सिड़ आस रहे में इसी प्रफ ज जैसट Mac वेड आस बानंत तिसंग आस लेका Normallyड बिल्भपन है कि अ स्सेट dρέमिरीट नहां कर देंसिट आस्या टाश सिटीटे कितने क्यकeln है है ......and waż Celsius... origin, अब इस dx पर क्तना चार्ज होगा? हम देए चार्ज होगा? रिस Вас dq कि वैल स्विग वैल कितनी होगी, लैंब्दा is equals कि पल द द एकुल वाई refreshed लेंज, लैंब्दा स्ट द ड्केटेवा कि रहिए? लैंदा इंडेटों द एक्वेशन नंबर वन. अब इतना चार्ज है यहाँ पर dq इसके करण एलेक्टिक फील्ड की डिरेक्शन क्या होगी अगर यह चार्ज प्लस का है तो एलेक्टिक फील्ड की डिरेक्शन बहार की तरफ होगी डेडिलिया आउटवर्ड डेट इस ईवल हलका समय रेस तरफ लिये ईवल लेंड़न डिरेक्षिन नॉट इन वर्टिकल नॉट इन वर्टिकल वर्टिकल में हैं मान लीजिए मैंने इस एंगल और थीटा तो यह एंगल भी थीटा हो जायगा सेम लाइन है और इस एवन के दो two components, this is two components, that is even cos theta. वा यह यह वाँ जाएगा, even sin theta. Now, the electric field due to dq at point P. P is कितना होगा D E is equals to 4 होगया D Q upon 4 pi epsilon node ये वाली distance यहां से यहां कितना होगी Hemanshu Hemanshu what is the distance between this and this D X से P तक की distance जब किया में पता है O से D X R X है और O से P R है दिपेश बताएं कि Very good Root R square plus X square So manage that इसी चीच को लिया और चुकि square करने इसका भी तो जाएगा R square plus X square only Under root का square किया और root हाट जाएगा यहां तक का clear है equation 2 अब सिमिलर वे में we have to consider the same element in the other side at the same distance यहां यहांजी यहांगी X भी same element भी same दूसी साइड गे हो तो इसका भी ऐएगा E2 और उसके component भी same यह होंगे फिर तो प्र दोन सब्सिदर ने एम अलिवेंट एट से इस थांस अप्रप्र अधर साइब यूर्मिट अबिट अधिविक जो किविक ने क्टिविक वोगे अच्छा, distance negative, तो distance negative और चाहिए भी हो और है की तो positive, displacement के sign हुटे ही लोता है, बस, तो other side है, सब कुछ same है, so the electric field also same. हांके electric field भी same हुआ, इसके component भी same होंगे, D1 cos theta, यहां भी E2 cos theta, और यह जाएगा उपन E1 side, E2 side theta. So, the horizontal components components are equal and opposite. अगर horizontal component equal opposite है, तौम क्या रहेंगे, sigma EX की value हो जाएगी 0, sigma EX 0 होगा और vertical component exist करेगा, only vertical component takes place. मेंल के वल रहेंगे, और क्ये वल रहे वाल के विटीटल कंपोने यहां पर होगा, और स्की वल्यू कि इतन Istない होगी, integration EY. Now, this is integration, E1. integration E1 integration dE sin theta. अव वест बल्यू का बल्य रहें, E becomes integration D E की value है D Q 4 pi epsilon node R square plus X square की power पुछ भी नहीं वनी है ये तो होगा D sin theta के राल हो कितनी होगी theta आप तो दिखाई दे रहा है what is sin theta theta के लिए perpendicular कितना होगा R hypertonus कितना होगा R square plus X square so sin theta की value कितनी हो जाएगी R upon under the root R square plus X square और D Q की value आप रेक्सकते हैं आपर lambda into D X so now E becomes R take common lambda common 4 pi X star and not common D X over X square plus R square T power 3 by 2 and this is equation number 3 and this is integration to solve कर दीजे आपकी value आजाएगी अच्छा limit कितनी होगी आप देखरें जीटो से यहानी origins अज़े चल रहे हैं और यहां से यहां तक जा रहे हैं infinite से एक तरफ infinite से दूसी तरफ infinite जा रहे हो तो लिमिट कितनी होगी माइनस infinity to infinite कौन कर सकता है इस इंटीजेशन को पस्ट नॉट दॉट इस देखरें आपकी पीछली जीजे हम लोग पे इंटीजेशन साल करते है थोड़ा मुश्किल है इस तदे कास तद नहीं किया इक्रेशन इंटीजेशन साल करेंगे वेल्य रख देंगे सब्सिटूट कर देंगे बस इतना काम है हाँ जी रिकॉर्डिंग ओन है अब देखे इंटीजेशन साल करेंगे लिए इस रिकॉंस्टू आर लेंड़ा अपॉन पॉर पाइ एपसाइलन नोड हमने ले रखा है यहां पर माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी दी एक्स ओवर एक्स स्क्वाइर प्लस और स्क्वाइर की पावर थ्री बाई थी यही है ना इसे सॉल्व करने के लिए हमें करना पड़ेगा मैथमेटिक्स में लोग आगे चलके तहेंगे सब्सिट्यूशन मेथन करते हैं इसे तो लेट है टर और सक्वार टकाइर द की देटन प सक्वार दकाइर टट सक्वारs ऋबस्यूब और सक्वार सक एट दकाइर दकonseल्ट सक्वार खेन थाटेट है लोगर आटेटो थीज अब देखें दोनों की value रखेंगे तो e becomes r lambda 4 5 epsilon 0 dx की जगे पर क्या रखोगे r sec square theta d theta divided by x की जगे पर हमने लिखना है r 10 square theta x square that is r square 10 square theta plus r square bracket से बाहर पावर होगे 3 by 2 अब देख वाटा limit कितनी हो जाएंगी या थी minus infinity से infinity 10 theta हम देख रहे हैं जब x की value minus infinity होगी तो 10 theta कितना हो जाएगा सोचके बताओ जाना if 10 theta becomes minus infinity then what is the value of theta the theta becomes minus infinity sorry minus pi by 2 ऐसे ही जब 10 theta कि value plus infinite होगी तो theta हो जाएगा plus pi by 2 so the limit becomes minus pi by 2 to pi by 2 अब किसमें से r square को कॉमन लेजे r लेंगा अपॉर पाई एपसायल और आर स्कॉर को बहार होगे तो बहार के आएगा बहार निगलेगा r square की पावर 3 by 2 2 से 2 केंसे केवाल r cube बचा यहाँ जाएगा r cube this becomes r lambda पहले से था हमारा यह r lambda पहले से था ना अब देखे यह उपर भी एक आर है इसे बहार लेगी जेए this becomes r square sec square theta d theta 1 plus 10 square theta कितना हो जाएगा this is sec square theta now becomes r square से यह जाएगा lambda upon 4 pi epsilon node r second square theta d theta divided by second cube theta d अब यह square theta है इसे से q cancel हाएगा and the answer becomes solution becomes electric field is equals to lambda upon 4 pi epsilon node r set theta को उपर ले कहेंगे cos theta d theta limit है minus pi by 2 से plus pi by 2 हर एक में लिमिट है minus pi by 2 2 plus pi by 2 अब देखे इस cost theta का integration कितना होता है यह तो हमने पता है इसी नहीं हमने substitute किया change किया इसी नहीं पता है कि cos theta का integration होता है sin theta now lambda upon 4 pi epsilon node r sin theta और लिमिट अगी है minus pi by 2 2 pi by 2 integration जब लिमिट solve करते है तम करते हैं अपर लिमिट मिनस लोर लिमिट अपर लिमिट फिल किये sin pi by 2 minus लोर लिमिट फिल किये sin minus pi by 2 this can be written as lambda upon 4 pi epsilon node r sin pi by 2 कि वल्यू 1 minus minus pi by 2 कि वल्यू 1 1 minus minus 1 that means it becomes 2 so you take a lambda upon 4 pi epsilon node r into 2 and the answer becomes जो आप लोगों को पहले से पता है lambda upon 2 pi epsilon node r आप लोगों से भी आप लोगों ने किया था याद हो हम लोगों ने गौशन सर्फेस बनाई थी स्पेर और फिर इसे सॉल्ट किया था आज हमने किया इसे इंटिग्रेशन मेटर से सर्फेस चार्ज देंसिटी को लेते हुए तो अब आप लोगों पता ही है कौन से जादा इसी था इसी लिए गौश्चरण को हम लोग यूज करते हैं क्योंकि गौश्चरण सर्फेस से गौश्चरण से हम लोग इलेक्ट्रिक फिल्ड इसी ली कैल्कुलेट कर सकते हैं पेपर में कभी भी 90 परसेंट चांस होते हैं कि यह लिखा नहीं आता था यूँ आप आप इस लेक्ट्रिक फिल्ड विदाउट गॉस्चरण लेकिन यह मैठर बदाया क्योंकि कई वाली पूछ लिया जाता है जब आप कहीं पर अप्लाई करते हो जब बिना गॉस्चरण क आपकी नॉलिच के लिए एक बार एक्स्प्लेंग कर दिया मैं अब कल की रिक में मैं सिर्फ कुछ फॉर्मले फॉर्मले बताऊंगा निमेरिकल्स कुछ स्पेशल पॉर्मले जो हमें कंप्टीशन के लिए काम आते हैं ठीक है आज प्रेक्टिस करना जिसकी प्रॉब्लम्स होंगी कलोर सॉल करूंगा कुछ स्पेशल पॉर्मले बताऊंगा उसके बाद नेक्स टॉपिक ओके गुड़ लग एंड गुडबाय लीव दे क्लास क्लास